हेलो एवरिवान आजना लेक्चर मां आपड़े जे टोपिक विसे के जे थियरी विसे चर्चा करसू ते तमारी टेक्सबूक ना थोड़ाज पॉइंट्स आपेला छे तमने एकदम सुपरफिशल आपेलू छे बट एकचूर मां जो आ जाई तो टोपिक छे ते घणो मोटो आप आपड़े तेमारी गणा बदा क्वेस्टन्स थे तमने जनेटिक रिलेटेट पूछाता होई जे तो आज आपड़े तेवाँ टोपिक विसे चर्चा करसू पट ते में टोपिक चालू करता पेला एक शोट टोपिक छे जेश डायरेक्ली एमसी क्यू मां टेच छे अह ठेले छे मनुश्यiają ऐवा केटलाँ देहिक रंगसूत्री य लक्षणों ना उदाहरणु मनुषण लक्षणों है drive तेहीक रंग सुत्रमा आवेला छे औने जे खुब जुए इंपोर्टेंट पन छे तो देहीक रंग सुत्र है तमने ख्याल छे कि नंबर वन थी 22 मा नंबर सुधीना रंग सुत्र में आपड़े शूकैशु देहीक रंग सुत्र कि जे स्त्री औने पूरुष बन्ने मां समान हसे तो तेवा काईक आपड़े रंगसुत्र ना लक्षणों विसे चर्चा करी तो वे अहीं लक्षणों निवाद छेले तमने ख्यालत छे बे प्रकार ना तेमा कारको होई प्रभावी औने प्रच्छान प्रभावी हसे तेवु असर छे तेवी अभिव्यक्ती छे ते जोवा मड़े प्रचन छे तेवी अभिव्यक्ती जोवा नो मड़े जो प्रभावी हाजर होई राइट आ कोंसेप्ट तमने पेले थी अवे ख्यालत छे ओके तो जो ये सोप्रथम लक्षण तो पेलू छे आखनो रंग आखना रंग माटेना 2 कारकोंई वाद करी आपने तो प्रभावी प्रचन जेमा प्रभावी होई बदामी रंग अथ्वा तो काड़ा रंग अने प्रच्छन हसे वादड़ी येले के ब्लू गलर खास करी ले तो ये प्रभावी रंग छे बदा मी अने काड़ो येले अने प्रभावी लक्षन चे वादड़ी रंग जोवादड़ी रंग जोवादड़ी रंग नहीं येले बे माथी एक पेरेंट नी आई छे ते वादड़ी होए एड़ले के ब्लू होई छता पन बाड़क छे ते बदा मी एटले के बदा मी अने काड़ो येले के नोर्मल आई धरावतु होआना चांसिस छे ते सौथी वदा रेके इमके ते प्रभावी लक्षन छे ओके सेकन जोए काड़ मी बूट ज beta एक जोए बे लक्षन तो प्रभावी लक्षन छे मुक्त अने प्रचन लक्षन छे सहयूक्त एटले के काड़नी बूट तमें उब्जाव करेली होई तो ते छे मुक्त अनी सहयूक्त मुक्त एटले के ते फेज साथे खासकरी इने गालना भाग साथे चोईट होए चोडायल होए तो तेने संयुक्त केवाई औने छुटो भागोई तियां थी लेके क्लियरली अलगतरी आवे तो तेने केवाई मुक्त तो मुक्त लक्षन छेते के उचे प्रभावी छे कर आधिमार णेस धरसंय तेने होई प्रचाण लक्षन चे तेने हिस्ट लक्षन ब्रचाई। शेके वाड के वाहसे वाकडिया एले तम्हे जोयूपण होए गणिवार अबजववपण करेलू होए कि कोई बे पेरेंट माथी एक ना करली हेर हो एटले संतान ना मोस्टली करली हेरत जोवा मड़े एउसुका में तो के ते प्रभावी लक्षन छे एटला माटे वधार अभिव्यक्ती करवा माटे जवाबदार छे नेक्स छे गाल तो तेमा बे लक्षनों प्रभावी छे खंजन पड़ता गाल एले के डिमपल पड़ू गालमा अने बिजू लक्षन छे सामानिय गाल एटले के खंजन वगर ना गाल तो जो अही पन प्रभावी लक्षन छे ते खंजन पड़ता गालनू छे एले बे माथी एक पेरेंट ने जो खंजन पढ़ता हसे गाल मा तो चांसेस छे के जे पन चाइल्ड होई बोई होई के गल होई तेने पन खंजन पढ़ता हसे किमके ते प्रभावी लक्षन छे ओकी नेक्स छे जीबनू वडू तो तेना पन बे लक्षनो प्रभावी छे रोलर एल्ले के जीब छे ते आखी वड़ी जावी तमें उल्टावी सको जीबने तमारी चातेज बिजु छे नोन रोलर एल्ले के तमें तेने रोल न करी सको वाडी न सको तो प्रभावी लक्षन छे रोलर एले most of छेते तेनी जीब छेते आसा नी थी bend करी सके वाड़ी सके राइट रोलर एले के रोलर प्रमाण मा round छेते round round छेते turn करी सके next छे आरेच फेक्टर तो आरेच फेक्टर सुछे चे तमने लोकोने कदाच ब्लेट गरूप मा ख्याल हसे नहीं होई तो जणावी दो आरेच फेक्टर एले के ते रीसस मंकी तो आवाजे बांदरा हो छे तेमा सव प्रथम बारते जोवा मड़ियू एटले तेनू नाम दीदू छे आरेच फेक्टर रीसस प्रबण अवे आसू छे तो के आपणा बलड सेस लेके रक्त करणो तेना पर आव़ एक आरेच फेक्ट होई A होई B होई के O होई तेनी साथे साथे जो आरेच फेक्टर पाण हाजर होई तो ते पोजिटिव के वास है जमके A पोजिटिव B पोजिटिव O पोजिटिव वगेरे अन्ने जो आ आरेच फेक्टर छेते गेर हाजर हसते तो ते बलड ग्रूब छेते नेगेटिव के आए चिम्के आरेच नेगेटिव एले के ए ब्लड ग्रूप छे ते नेगेटिव बी नेगेटिव लाइकवाईस तो अहीं पन आरेच फेक्टर मां प्रभावी होई छे हम्मेशा आरेच प्लस येले मोस्ट ओफ ना ब्लड ग्रूप तम्हें जोया जह से तमारी आसपास ना अग्जेंपल्स लई सको फ्रेंड्स ना एक्जेंपल लई सको कि जह मोस्ट ली केवा हसे आरेच पोजिटिव ते प्रभावी लक्षण छे जहरे आरेच नेगेटिव छे ते प्रच्छन लक्षण छे लेबो रेरली व्यतित था तो ओएच ओकी नेक्स छे लास्ट तवच लग्षण नो रंग तो सामाणिय अने अल्बी नो सामाणिय लक्षण प्रभावी छे एटले के घंवानी त्वचा जहने आपड़े कई सकी मेडियम टोन पर आवर एकदम डार्क ब्लेक टोन पन नहीं एकदम वाइट टोन पन नहीं तो ते वो लक्षण छे सामाणिय अल्बीनो ये प्रचन लक्षण छे इंडियंस नी आपड़े खास करी ने बाद करी अल्बीनो ये टलेके खुबज गोरी त्वचा पर आवर वाइट टोन तो व्या वाइट कलर नी त्वचा एकदम वाइट एंहीं आपड़े मध्यम थी पन वधारे टोन हायस टोन छे जन प्रभावी जोवा मड़े चे अत्व वाड चे तो केवा प्रकार ना वाड चे ते प्रभावी लक्षण धरावे चे त्यों विरीते प्रभावी एने प्रचन छे ते तमारे याद राखवाना रह से हवे नेक्स्ट आपड़े जे टोपिक सरू करवा जही रहिया छी है ते मेइन टोपिक छे आपड़ा आजना लेक्चर नो अने जे आपड़े बे लेक्चर सुधी कंटीनियू करवानू रहे से किमके थोड़ों मोटो टोपिक छे जे मां थी तमने जस्ट एक बे परिग्राफ चेटली लाइन्स छे ते तमारा NCRT सिलेबस मा टेक्स्ट बुक मा आपवा मा आवेल छे बाकीनी डीटेलिंग छे ते आपवा मा आवेल नती जस्ट टॉम्स आपेली छे बटे टॉम्स नो मेनिंग सू थाई एक एवा प्रकार न थोड़ी लाइन्स से जापेले छे जेंसी क्यों मा टेज इंपोर्टन छे तमने थियोरेटिकल कदाच नहीं पन पूछाए राइट केमके वधा डीटेलिंग टेक्स्ट बुक मा ना थी तमारे तो आपड़े चर्चा करिए नेक्स्ट टोपिक छे विक्रूती चेने इंगल नुकलियो टाइडनी ATGC तेमा वेकल्पिक बदलाव प्रे राइच यहले तेमा का एक चेंजिस आवे पराबर अने तेना परी नाम स्वरूपे सजीवना जनीन प्रकार अने स्वरूप प्रकार मा परिवर्तन आवी जाएच और स्वाब आवी छे DNA सीक्वेंस बदलावी ए यहले के स्वरूप प्रकार पण फेर वाई जासे जेम के आपने ही अमनाज प्रभावी ने प्रचन लक्षणोनी वाद करी तो आँखनो रंग बदामी रंग मा आटे जवाबदार सपोस जनीन छे तेमा का एक चेंजिस थाई यह तो का एक रंग मा पन परिवर्तन थेई ज परांतु काई पन चेंज थाई सपोस तो स्वाभाविक्षे स्वरूप प्रकार पण बदली जासे लेके देखाव पण फेर फार थेई जासे जे कोई पन जनीन मावी सिक्वंस चेंज थासे ते जनीननों अभिव्यक्ति पण बदलाई जासे तो पुनह संयोजन सिवाई के जे कुद्रती रिते जोवा मडए छे अर्धिकरन दरम्यान, पुनह संयोजन नी घटना तेना सिवाई विक्रुती ओसाधारन क्रिया छे जे डीनमा विवित्ता लावे छे पुना सयोजन जरूरी होई छे गुद्रती प्रक्रिया छे तेना डिदेथे नुखसान नथी धतु आपणा सरील मा परन्तु तेना सिवाई नी जे विक्रूतियों जोगा मडे छे आपना डी एने मा रंगसुत्रों मा ते बदी ओ साधरन क्रिया होँ छे कि जे डिएने मा कोई ना कोई प्रकारे प्रोब्लेम्स छे ते क्रियेट करती होई छे बराब तेना विसा आपने चर्चा कर सुट डीटेल मा आम विक्रूतिये असतत भिंतानो स्त्रोत छे विक्रूतिने लिदेज छे ते आवा चेंजिस छे ते सदियो थी आउतर रहे छे आने जोवा अमडे छे आम उद्विकास नी घटना जेने आपने कई तवा मनुषेना देखाव मा अपने ले आदी माना उथी लेने अत्यारना हालना इडवांस मनुषेर सुधीनी आपने वाद करी होमो सेपियन सेपियन सुधीनी तो जे काई पन बदलाव आवेला छे ते आवी विक्रूतियों ने जाबारी छे के दिमे दिमे धिमे थोड़ा थोड़ा जनीनों मा परिवर्तन थेया गया नेका एक नवा नवा स्वरूपो छे ते आवता गया तो अमुक लक्षणों छे ते नस्ट थेगे जर अमुक नवा लक्षणों छे ते जोवा पन मडिया ताम विक्रुतिने लिदेज बिन्ता छे ते जुवा मलेली छे पदियावरण मा ते कोई पण प्रकार नी पछी सजीव रजना होए तेमा बिन्ता छे वर्सों ने अंते ते विक्रुतिने ज आभारी छे फक्त सजीवना जनन कोशों मा थती विक्रूती ए वार्सागत होई जरे देहिक विक्रूती वार्सागत होती नथी तो यह आपने ख्यालाच छे कि जनन कोशों छे जमके सुक्र कोशने अंड कोश ब्रबर तेमा काईग चेंजिस थाई तेना डिएने मा काईग चेंजिस थाई तो जिते आगणनी संतती माँ जसे बरबर जमके बाकी आपड़ा चांबडी ना कोशों नी वाद करी है स्किन सेल्स तो तेमा काई परिवर्त ना व्यू तो ते जेते व्यक्ति पूर्तुज मरिया दित रहे सा ते तेना संतानों माँ ते आगणनी वदे सुका में केमके चांबडी माटे ना जे कोशों छे जोव मड़े शापड़ा सपोज हाथ हूपर तो एकोशों के आगणनी संतती मा जता नजी आगणनी संतती मा जवा माटे जवाबदार क्या कोश छे तुके बेज नर मा सुक्रकोश अने मादा मा अंडकोश जने आपड़े कई एछी ये जननकोश तो जोवावा जननकोश मा काई चेंजीս आवे तो आने तोज ते लक्षण छेते वार्सागत उतरे एटले के एछी चेंजीस छेते संतती मा पं जोवा बने अधर वाइस जवा माडे नहीं नहीं, वाद करिया आपने देहिक विक्रूती नी, तो सामानी रीते देहिक विक्रूती छे वार्सागत ना थी होदी, सुखामे केम के देहिक कोशो छे जे आपड़ा सरी ना बिजा बदा कोशो जनन कोशो सीवाई ना, ते नवी संत तीमा आगण न थी जता, एटले तेनी व विक्रूती ओपन आगण नहीं वदे एटले के वार्सागत नहीं जो अमाडे, परन्तु देहिक विक्रूती वानस्पतिक प्रजनन वाड़ी वनस्पती मा वार्सागत होई च, तो वानस्पतिक प्रजनन एटले शू तो के वनस्पती नो कोई पन भाग ले अन्ने तेमा थ तो आम तेमा तो देही कोशो जाविये डाइरिक तो आवी वानस्पतिक प्रजनें जे कोई पण वनस्पति मा जोवाम मने छे ते कीवुँ छे वार्सागत लक्षण छे तेमा देही कोशो पाण वार्सागत उद्री आओश तो आम विक्रुती सब्द छे ते सव प्रतम युगोद व्रिस नामना साइन्टेस्टे आप यो हतो जे तमार एमसी क्यों माटे याद राखवानू जे ओके तो आए इंट्रोडक्शन नी वाद थाई विक्रुती विशे हवे आपड़े विक्रुती ना प्रकार विशे चर्चा करता पहला डीटेल मा विक्रुती प्रेराई छे कोना लिदे तेना विशेनी बाद करी सुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ સો નેક્સ ટુપिक છે વિક્રુતી પ્રેરકો.. છેને કેવાઈ મ્યુટાજંઍસ હોકે મ્યુટાજંસ ના કેટલા પ્રકાડ છે ને કે આક્યા છે તેના વીશે જોઈએ તો એવા ઘટકો કે જે વીક્રુતિને પ્રેરે છે તેને મ્યુટા જંસ કહે છે આવ્યા પણ એમ્સીક્યુતારીકે પુછાય સકે યાદ કેલે સું અહીં આપણે મુખ્ય વીક્રૂતી પ્રેરકો વીસે ની વાદ કરીરકો છે કે જવાબદાર છે વીક્રૂ વીક્રૂતી પ્રેરવા માટે પ્ણ હીં આપણે મુખ્ય વીસે ચર્ચા કરીએ જમાં પેલા જોએ ભોતીક વીક્રૂતી પ્રેરકોવીસે તો ભોતીક વીક્રૂતી પ્રેરકો છેતે મોસ્ટલી વધા કિર્ણોનો સમાવેસ થ વીક્રૂતી પ્રેર્વા માટે જવાબદાર છે આને વીક્રૂતી એટલે સું તો હમણાજ આપણે ચર્ચા કરીએ જો તો ઉજ કક્ષાના સજીઓની ત્વચા વીક્રણનું સોશણ કરેચા પરંતુ તેમાં વધારે ઉંડે સુદ્યા વીકીણો છે તે જઈ સકતા નથી પરંતુ સુક્ષમ જીઓમાં તે અસરકારક વિક્રૂતી પરેર એલે સુક સુક્ષમ બેક્ટેડ્યા છે જંકે પ્રાણી કોષની આપણે ચર્ચા કરીએ તો કોષર સ્પટલ છે તે કોષમ જીઓમ માં અસર કારક વિક્રુતી પ્રેરે અને તેના લીદે થેને સુક્ષમ જીઓનું મૃત્યુ થઈ જે કે જો એક કોષ માજ કાઈ ખામીં સર્જાઈ જે ડીએને માથવા તો તું ટીજાઈ કોષ તો સ્વાભાદ ક્રિતે તે સુક્ષમ જીવો ઉપર રીસર્જ થતા હોય જારે રોગ કારક સુક્ષમ જીવો ઉપર વિવિદ રીસર્જ થતા હોય તો તો જો તેવા એર્યા હવા માં ક્યાઈ પણાવા જીવાણુ હસે ખાસકરીને રોગ કારક જીવાણુઓ તો સીધા જ ત એટલે કે ત્યાં સુધીમાં બધુજ અંદર છેતે સ્ટરીલાઈ સ્ટરીલાઈ સ્ટે એંશોટ એલે કે જો સુક્ષમા વડે પાસે રહેલા બે થાઇમીન એલેકે જે ન્યુક્લ્યોટાઇટ છે નાઇટ્રોજન બેજ એટીજી એમાનો ટીએટ અને તેલે સુંથઈ જાઈમીન ડાઇમર બનાવી દેજ જે ઘણીવાર ઘાતક સાબીત થતા હોએચય ન તેના લીદે રોગપણ વીક્રુતી પ્રેરકો જેના ઉદાહરણ છે સોથી પેલુ મસ્ટડ ગેસ તો આ મસ્ટડ ગેસ છેતે સૌ પ્રથમ એસીડ એડેલે એચેનો ટુ તો તેના લીધે પણ છેતે આ એચેનો ટુ ની પણ ડાઇરેક અસર છેતે ડારેક તેનો સંપ અને લાસ્ટ બાદ કરીએ તો કે એકરેડીન અને પ્રોફલેવિન નામના રંગો કો છે એલેકે ડાઇસ છે તે પણ વિક ગણીવાર રોગકારક ફેર્ફાર આવે અને ગણીવાર ઘાતક ફેર્ફાર આવે એટલે કે વિક્તિનું પણ થઈ સકે આવેલું છે અને તે જનીં છેતે કેવા લક્ષણ ની અભિવક્તી માટે જવાબદાર હદ તો આવી રીતે વિક્રુતીઓ છે તે અસર કર્તીઓ ગણી વિક્રુતીઓ એવી હોઈ કે જેમાં ડીએને ની શુંખલામાં ચેંજે તો તે એકર્તા વધારે કોડોન છે લેકે ત્રોણ તેવા ચાર કે પાંચ કોડોણ હોઈ તે એકજ પ્રકારને પણ ફેર્ફાર થાય ને અથવાતો ગણી વખા તેવા ઘાતક ફેર્ફારો થાય જેવન જરૂરી જણીનો છે તેની એતે અંગી કાઓ છે બધી રચનાઓ છે આ બધું બણાવં માટે જવાબદાર જણીનો માં સપોસ કઈ ચેન્જી સાવી જે તો ખાપણ છે તે આવા અંગો માં જુવા મળે ને તે જીવા માટે જીવન જરુરુરી માટે ખુબજાગે તેનો ફેર્ફાર થાય સૌરુ પ્રકાર માં દેખાય પણ તે ઘાતક નો હે માઇલ્ડ હે ગણી વખત રોગ જન્યા છે તો આપણે લેક્ચર ના ટાઇમીંગ અકોડીં સવપ્રથમ આજનીના વીક્રુતી વીસે ચર્જા કરીસું નેક્સ્ટ આખો લેક્ચર છે તે આપણો રોંગ સૂત્રીય વીક્રુતી પર હેસે તો આજે હોટ ટોપીક છે તે લા પોઈટ મ્યુટેશન જો નામ પર્થી ખ્યાલાવે પોઈટ મ્યુટેશન પોઈટ લેક સેંગ્લ ટપ્કું કરીએ તો એકાદ નુકલ્યોટાઇડ ની શુંખલા માં કઈક એકાદ નુકલ્યોટાડ એકાદ નેટ્રોજન બીજ માં ફેર ફાર નીયો પ્રકારનો નીટ્રોજન બેજ લે તતેને કપોઈટ મૂટએશન ળેલે તેને જગે નીજાયે યે તોય નીજાયે बदलाव करे छेल एक जग्या मा फिरफार करे एटले तो पॉइंट मुटेशन आपड़े ने कही छी राइट जे प्रोटीन ना बंधाराण मा एक एमिनो एसिड उपर बदलाव प्रे रहे छे जो एक अज नुक्लियोटाइट चेंज था है बले टीनी जग्ये आवी गयो पर जैसे एक सिंगल नुक्लियोटाइट चेंज थे ग्येनों मतले बेक आखो एमीनो एसिड चेंज थे जासे गणिवार गणिवार नो पन थे जे मैं तम ने की दुम सेम कोड बनी जाये पले बीजो कोड बहीनों पने सेमाज होई एमीनो एसिड मा तो कोई बदलाव नहीं ुआ बदे वी स्थाने लात्ट में भूराच में होखने लगुरी वी जफते हुआ के बद जचे लिवात्यू आ Partners छे ट्रांजीशन अंडर्ण्स वर्जिन को सब्सक्तराच Сथाने का ऽावी जञे प्यूरिन प्यूरिन माज बदलाव थाए और पिरिमीडिन पिरिमीडिन माज बदलाव थाए तो तेने केवाई ट्रांजीशन बिजो प्रकार छे ट्रांस वर्जन तो के Purin ना स्थाने जो Pyrimidin आवी जाये तो Pyrimidin ना स्थाने अन्य प्यूरिण माँ एक चेंजी साथ यहले के Interchange था एक बीजा साथे Purin नी जगे Pyrimidin और Pyrimidin नी जगे फरी पाच्छू Purin तो आवा बदलावने आपड़े केसू Transversion Clear? तो आहतो पेलो प्रकार Substitution एक सिंगल नुक्लियोटाइड माँ चेंज थाओ, सिंगल नाइट्रोजन बेज छे ते बदलाई जाओ, परन्तु तेना लिदे थी नाखे आखे आखो प्रोटीन छे ते बदलाई जासे किनके Amino Acid नो कोट बदलाई गेओ, ओके बीजू प्रकार छे Frame Shift Mutation चेंज बीजू नाम छे, जिब्रेरिश विक्रूती, अब आसू छे, तो के DNA ना बंधारण माँ एक अथवा भागियेज एक करता वधू नैट्रोजन बेज ना उमेरण अथवा तो दूर थाओ, तेने केवाई Frame Shift, एला खे Frame बदलाई जाओ, एला ही जो एक ते वधार, कातो ते उमेराई अथवा तो ते डिलीट थाई जे, तो तेने केशू आपड़े Frame Shift Mutation, एले के वधारे नुकलियोटाइड एकी साथे कातो नवी उमेराई जवी सिक्वेंस मां, आथवा तो होई ते माथी काएंक डिलीट थाई जवी, आ प्रकानी विक्रूती संपून जनिन संकेत बदलाई जाई छे, किमके घणी बदी नुकलियोटाइड मां जन्जी सावे, एटले आखे आखा जनिन नीच अभिव्यक्ती छे ते बदलाई जासे, थोड़ो गणो बदलाव नीच, पोईट म्यूटेशन छे ते मां थोड़ो गणो बदलाव आउतो होई छे, फले आखु प्रोटीन बदलाई जाई, परन्तु बो मेजर फेरफार नथी थाता, किमके एक कज नुकलियोटाइड चेंज थाई छे, परन्तु आहीं फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन मां सूंथा तो होई छे, घणी बदी नुकलियोटाइड बदलाई गी, एटले नुक्सान का रखोई छे, उआपने कही सकी, जैनु उदारन छे थेले सेमियारो, कि जै घातक जनिन ने जनमा आपें, एले थेले सेमिया मा जनिन प्रकार छेंटे एवी रीते बदलाई जाई, कि तेनु रूपा अंतरन ठेई जाई छे घातक जनिन मा, एले कि व्यक्तिन ब प्रकार तेमा केवी रित्नों बदलाव अन्ने तेना उदाहराण तो आवा त्रोण पोइंट्स छेते तमारे खास ध्यान मा राखवाना चे MCQ-related तयारी माटे अन्ने आ तयारी तमारी अपना ही कंप्लीट स्टडी करिये छी कंप्लीट टोपिक छेते आवरी लएची लेक्चर मा एले एना माटे तमारे विक्रुधी टोपिक जेमके सपोस पूरो था सहले त्यां सुधी मा तमारे नीट तमारी एक्जाम छे गुच सेट छे अन्ने एमस त्रोणे रिलेटेड जेटलू पन डीटेलिंग मा पुझातों ह ते बद्धिज वस्तों ही आपणे आवरी लएची तमारे आना थी वधारे प्रिप्रेर करवानी जरूर रेती नथी हाँ तमे एक्स्ट्रा स्टेडी करी सको बट तेट इस इनफ सव प्रथम तमे आटलू टोपिक मा क्लियर कर सो रेडी कर सो तो तमने इजीली क्रेक करवा छते चांस मर से कॉम्परिटीव एक्सा ओकी नेक्स्ट प्रकार छे जननिक विक्रूती जे आपणे हमना जोई तेना बे प्रकार सब्स्टिटूशन और फ्रेम्शिफ्ट म्यूटेशन रंग सुत्रिय विक्रूती छते लांबो और अने मोटो टोपिक छे त्या आपणे फ